बिलास प्रचिला के लगबग 15 पंचायतों को जोडने बाला बम ब्रिज आज अपनी बधाली पर आंसूरोने को मजबूर है आलम ऐसा है कि एक और जहां ब्रिज में जगा जगा गड़े पड़े हुए हैं तो साथ रेलिंगे भी तूट गई हैं आलम ऐसा है कि एक और जहां ब्रिज में जगा जगा गड़े पड़े हुए हैं तो साथ ही रेलिंगे भी तूट गई हैं जिसके चलते कोई बड़ा हाथचा पेश हो सकता है बहीं ब्रिज की खसा हालत को लेकर स्थानी ग्रामिनों ने प्रदीश सरकारव प्रशासन से ब्रिज की जल्द मुरमत करवानी की अपिल की है तो बहीं लोक निर्मान विभाग के अधीक्षन अभियंता आरकी बर्मा ने 16 लाग के बजट से जल्द ही पुल की मुरमत किये की बात कही है स्थानी ग्रामिनों का कहना है कि काफिश में से बंपरिज के हालत जस्की तस्त बने हुई है जिसके चलते पुल की रेलिंग भी तूट चुकी है वहीं अब बड़सातूं का दोर भी शुरू है और ऐसे में खडमे पानी का बहाब तेज होने के दौरान किसी बच्चे वो बुज़ूर के रेलिंग से गिरने के चलते कोई बड़ा हाथ्चा हो सकता है, इसलिए प्रशासनब, सरकार को चाहिए कि जल्द से जल्द पुल की मुरमत का काम शुरू किया जाए ताकि किसी बड़े हाथ्चे को होने से रोका जा सके. से हमें इचाते सरकार से भी सरकार जो है, इसकी ओपर ध्यान दे, समय रहते हुए, लगवे 15-16 पंचैते से उनेक्टेट आए, तो आज आप देखी रहे हैं, बैसा रखुटता है, जैसा है, बैसा ही, इसकी आल पखस्ता ही है, सरकार से क्या पील करेंगे? सरकार से तो हम ऐसी पार लिए, बहीं इस समस्या के बावत जब लोक नर्मान विभाग बिलासपुर के अधिक्षन अभियनता आरके परमा से पूछा गया तो उन्होंने माना की बम ब्रिज की हालत खस्ता है, और जिससे आने बाले समय में लोगों को दिकत का सामना करना पड़ रहा है, साथ ही उन्होंने ब्रिज की जल्द मुरमत के लिए लगबग 16 लाग टेंडर पास करने और जल्द ही मुरमत कारे शुरू करवाने की भी बात कही है, ताकि आने बाले समय में स्थाने क्रामिनों को किसी भी तरह की कोई भी परिशानी का सामना करना पड़े हाँ, बॉम ब्रीज एक्ष़लि एकेफी पराना ब्रीज है, अब इसकी रपीर ड्यू थी. तो इसके action गमार मीन इसके रपीयर के टर्डर कियो है, जिसमें इसकी रेलिंऑ का काम भी है, और उसके सर्फिस का भी है और इसकी वीरिंग और सब सब चीजें उसकी रिपेर होनी है पार्टली उसकी रिपेर हो भी चुकी है लेकिन कुछ जो काम बचा हुआ है रेलिंग का और सर्फिस का वो इंड्यू को सब टाइम में जो है हम इसको कर लेंगे ताकि यह मतलब कि गाड़ी के लिए चलने के लिए ठीक हो जाए इसा